शिमला आयस बीटी में पुलिस द्वारा हिमकारा स्टोर सुधार गरी उतपाद प्रदर्शन इवं विक्रे कींद्र खुला गया जिसका शुभारंब वीरवार को पुलिस महानिदेशक सुमेश गोयल ने किया इस टोर में कैदियों द्वारा तियार किये गए उतपाद प्रदर्शनी वाविक्रे के लिए उपलब्द है कैदियों को मुख्यधारा से जोडने की उदेश से चलाई गई इस मुहिम के तहत अन्य जिला मुख्याले में भी इस तरह के स्टोर पुलिस द्वारा खोले जाएं जिसमें किफायती दामों में लोगों के लिए बेहितरीन उतपाद उपलब्द होंगे। पुलिस महानिदेशक सुमेश गोयल ने कहा कि पुलिस के इस कारे को जनतावा सरकार का भरपूर सैयोग मिल रहा है। उन्होंने कहा कि पुलिस द्वारा इस मुहिम के तहत कैदियों को आमनागरिक की तरह जीवन यापन करने का अवसर दिया जा रहा है। सुमेश गोयल ने कहा कि आने वाले समय में इस तरह के स्टोर प्रतेक जिला मुख्याले में खोले जाएंगे। इसके अलावा उन्होंने कहा कि उनका उदेश्य ज्यादा से ज्यादा कैदियों को रोजगार के अवसर प्रदान करना है। स्टोर पुल जाएं तो हमें बड़ी सुगदा होगी। तो हमने यहां पर प्रेक स्टोर प्लैन किया। और आज इसको विदिवर गूप से इसका शवारम किया गया है। मुझे अवीद है कि यहां जो हमारे डेल के प्रॉड़क्स हैं उससे जो हम आएस बीटी में यातरी दोगार आते हैं उसको लाप होगा। और आने वाले दो-चार दिनों में हम यहां पर प्रॉड़क्स की सुद्धा भी उपलब्द करवाने वाले हैं। कि उनको एक साफ सुद्धा अच्छा और रीजनेबल बेट्स के पोजन भी जाना है। इस स्टोर को भी हमारे उमर बंदी हैं। उत्तम वो चला रहे हैं। और सारे जितने भी हमारे स्टोर हैं। अब मेरे घाल में यह हमारा कोई दस्वा या ग्यार्वा स्टोर है। तो यह सारे स्टोर हमारे बंदी ही चलाते हैं। हमारे फिछे सोच यह है कि बंदियों को आम समाज के नागरिक की तरह जैसे एक दुसरा दुकानदार होता है उसी प्रकार से उनको जीवन अपना यापन करने का एक अफसर दिया जाए कैदियों को मुख्यधारा से जोड़ने की पुलिस प्रशासन की ये कोशिश सच में काबिले तारीफ है पुलिस प्रशासन की इस कोशिश से जहां कैदियों को समाज का बेहितर नागरिक बनने की प्रेणना मिलेगी वहीं दूसरी ओर घर के किसी सदस्य के जेल जाने के बाद बिगडी घर की आर्थिक स्थिती को भी पट्री पर लाने में सहायता मिल रही है Bureau Report City Channel शिमला